Hello everyone, very very good afternoon, welcome to Adarsh Academy. जो भी स्टूडेंट हमारे साथ कनेक्ट हो चुके हैं प्लीज़ एक बार कमेंट करके बता दीजिए। क्लास स्टार्ट हो चुका है, जल्दी से एक बार कमेंट कर दीजिए कि आज सारी चीज़ें क्लियर है। एक बार वीडियो के लिंक को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए ताकि आपके फ्रेंड्स भी हमारे साथ हो सकें। भूपेंद्र, ओपी यादव, विकास, नेहा जायसवाल, सभी चीज़ें क्लियर है? तो जल्दी से आप एक बार वीडियो के लिंक को शेयर कर दीजिए, ठीक है, ताकि मैं अपने क्लास को आगे कैरी ऑन कर सकूं। चलिए तो क्लास को मैं शुरू करती हूँ। ये जो हमारा क्लास है ये बेसिकली यूपी के लिए है, यूपी एग्जाम के लिए है, यूपी एसआई और यूपी लेखपाल के लिए, ठीक है। लेकिन आपका जीके और जीएस का जो पोर्शन होता है ये ऑलमोस्ट सारे एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आप अगर यूपी से रिलेटेड और भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ से आप इसका बेनिफिट ले सकते हो इस क्लास का। ये क्वेश्चंस जो भी होंगे, जो क्वेश्चन का सीरीज है ये एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस है 2020 और 21 के लिए। ओके, मेरी जो टाइमिंग रहेंगी वो आपका है 3 बजे, 3 पी एम एंड 4 पी एम में हिंदी की क्लासेस चल रही हैं कल से, ठीक है। और कल से मैथ्स की भी क्लासेस शुरू होगी, मैथ्स की। ओके, उसकी टाइमिंग जो है आपको बता दिया जाएगा। तो चलिए हम अपने क्लास को आगे बढ़ाते हैं। पहला क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध को ज्ञान कहाँ पर प्राप्त हुआ था? गौतम बुद्ध से रिलेटेड जो क्वेश्चन है बहुत सारे बनते हैं एग्जाम में, गौतम से, जैन धर्म से, बुद्ध धर्म से, ये सब बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं, ठीक है। तो जो भी स्टूडेंट को इसका आंसर पता है तो आप प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। Where did Gautam Buddha attain enlightenment? जी बिल्कुल सही जवाब है। यहाँ पे जो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा वो है आपका बोध गया, ठीक है। गौतम बुद्ध को ज्ञान की जो प्राप्ति हुई थी वो बोध गया में हुई थी। अगर हम बात करते हैं कि गौतम बुद्ध की मृत्यु कहाँ हुई थी, तो मृत्यु के बारे में बात करें तो मृत्यु हुई थी कुशीनगर में। ओके, गौतम बुद्ध से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। और भी एक और क्वेश्चन जो बनता है वो है प्रथम उपदेश कहाँ दिए थे, पहला जो पहली बार उपदेश जो दिए थे वो कहाँ दिए थे। ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में बन चुका है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो है आपका सारनाथ में। ओके, और अगर हम बात करें कि ज्ञान के बारे में बात करेंगे तो इस, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बोध गया। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इस ब्रह्मांड में दूसरा प्रचुर मात्रा में सर्वाधिक तत्व कौन सा है? Which is the second most evident element in this universe. Okay, जो भी स्टूडेंट इंग्लिश माध्यम से है, इंग्लिश मीडियम से है, वो इंग्लिश मीडियम से भी रिप्लाई कर सकते हैं। ओके, तो जल्दी से इसका आंसर बताइए, सभी को कमेंट करके आंसर बताना है। ओके, और वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कीजिएगा, ये लाइक हमारे मोटिवेशन के लिए होता है। और वीडियो को अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, अपने फेसबुक ग्रुप में शेयर कर दीजिए। बिल्कुल सही है, यहाँ पे जो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा वो है आपका हीलियम। तो ब्रह्मांड में पहला प्रचुर मात्रा में कौन से तत्व पाए जाते हैं वो आपको कमेंट सेक्शन में आंसर करना है। ठीक है, प्रचुर मात्रा में पहले नंबर पर कौन सा है, दूसरे में तो हीलियम है। ओके, तो पहला में कौन सा है ये आपको बताना है, ये आपके लिए क्वेश्चन है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश ने यूएसए को स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी भेंट की थी? Which country did USA, United State of America, was presented the Statue of Liberty? यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा England. Okay, C is the correct answer. Next one, एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन थी? जल्दी से यहाँ पे आंसर बताइए। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा विल्सन। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, रविन्द्रनाथ टैगोर को किस वर्ष में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? ये रविन्द्रनाथ टैगोर से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाते हैं, तो आपको यहाँ पे बताना है कि किस वर्ष इन्हें नोबेल पुरस्कार मिला था। और मैं आपको यहाँ बता दूंगी, एक्स्ट्रा, एक्स्ट्रा थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगी कि किस क्षेत्र के लिए इनको दिया गया था। ठीक है, बिल्कुल सही जवाब है यहाँ पे आपका उन्नीस सौ तेरह। नेहा जायसवाल बिल्कुल सही है। सिम्पी सिन्हा, मुनेश शर्मा बिल्कुल यहाँ पे 1913 होगा। ठीक है, in which year Rabindranath Tagore was awarded the Nobel prize? 1913। Okay, लेकिन ये आपको याद रखना है कि इनको जो अवार्ड मिला था ये किसके लिए मिला था, तो ये मिला था आपको गीतांजलि के लिए।
गीतांजलि के लिए मिला था 1913 में ये अवार्ड उनको मिला था। और याद आपको ये रखना है कि रविन्द्रनाथ टैगोर जो थे वो प्रथम एशियाई पुरुष थे, ओके, जिन्हें साहित्य के लिए, साहित्य के लिए इन्हें नोबेल पुरस्कार मिला था। ओके, साहित्य के क्षेत्र में इनको नोबेल पुरस्कार मिला था कि उन्होंने, उन्होंने गीतांजलि लिखा था। ओके, नेक्स्ट वन, अजंता एवं एलोरा की गुफाएं किस राज्य में स्थित है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अजंता और एवं एलोरा की गुफाएं किस राज्य में स्थित है? जल्दी से आपको आंसर करते रहिए। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो आपका है B, Maharashtra. Okay, B is the correct answer. हाँ जी बिल्कुल, साहित्य के क्षेत्र में उनको नोबेल पुरस्कार मिला था। देखिए जो भी क्वेश्चन आपको लग रहा है ना कि न्यू है, आपने कभी नहीं सुना है या फिर कहीं नहीं पढ़ा है, आप क्या करोगे उस टाइम स्नैपशॉट ले लेना और बाद में उसको अपने कॉपी में लिख लेना, ठीक है, ताकि आप एग्जाम से पहले इसको लिख सको, क्योंकि जितने भी क्वेश्चन है वो टॉप मोस्ट है जो आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा उपयोगी है, इसलिए आप इसे नोट डाउन जरूर कर लेना। पीएसएलवी से क्या अभिप्राय है? आपको यहाँ पे इसका स्टैंड फॉर्म बताना है। What does PSLV stand form? जी बिल्कुल पुनीत यादव, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। तो यहाँ पे जो आपका पीएसएलवी का फुल फॉर्म होगा वो होगा आपका polar satellite launch vehicle. C is the correct answer. PSLV, GSLV दो होता है, जीएसएलवी और पीएसएलवी। तो यहाँ पे पीएसएलवी के बारे में बात हो रहा है, पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। बिल्कुल सही जवाब है, C is the correct answer. Next one, Reuters एक समाचार एजेंसी है, इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? Reuters is a news agency, where is its headquarters located? फिर इसके अलावा मैं आपके साथ कुछ और इंफॉर्मेशन शेयर करूंगी, ठीक है, कि भारत की एजेंसी कौन सी है, भारत में सबसे पहले कौन सा समाचार पत्र प्रकाशित हुआ था, ये सब बताऊंगी। लेकिन इससे पहले आप मुझे इसका रिप्लाई करें कि इसका जवाब क्या होगा। राइटर्स, अब देखिए नंबरिंग के साथ आपको आंसर करना है, ठीक है, सभी को नंबरिंग के साथ आंसर करना है। मतलब एट का अगर आपको जो भी लग रहा है ऑप्शन जो करेक्ट होगा वो आपको एट ए एट बी ऐसा करना है, ठीक है, ताकि मुझे भी पता चल पाए कि आप किसका आंसर कर रहे हो। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा वो है आपका है यूके। तो राइटर्स जो है वो आपका यूके का समाचार एजेंसी है और सॉरी राइटर्स एक समाचार, समाचार एजेंसी है जिसका मुख्यालय यूके में है। अगर हम भारत के बारे में बात, बात करते हैं तो PTI press trust of India जो है ये भारत की समाचार एजेंसी है और सबसे पहला समाचार पत्र जो है वो भारत में 1780 में प्रकाशित हुआ था और उसका नाम था बंगाल गजट।
ओके, ये पहला समाचार पत्र है और किनके द्वारा किया गया था ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये किया गया था जेम्स अगस्टम हिक्की। ओके, तो भारत में समाचार पत्र का जो जनक है वो उन्हें किन्हें कहा जाता है? तो ये कहा जाता है जेम्स अगस्टम हिक्की को। लेकिन ये कई बार ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है समाचार पत्र के मुक्तिदाता किसको बोला जाता है? तो मुक्तिदाता बोला जाता है लॉर्ड मेटकॉफ को। ओके, यहाँ पे ये आपको याद रखना है। तो क्या याद रखना है, ये तो चलिए आपको यूके के बारे में है, लेकिन जो इंडिया के बारे में है वो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। ठीक है, तो इंडिया की एजेंसी है PTI, press trust of India, और ये जो पहला समाचार पत्र है इंडिया में वो 1780 में प्रकाशित हुआ था और उसका नाम था बंगाल गजट। बंगाल गजट किसने लिखा था? तो लिखा था जेम्स अगस्टम हिक्की ने, और इनको ही बोला जाता है समाचार पत्र का जनक। लेकिन भारत में समाचार पत्र के मुक्तिदाता किनको बोला जाता है? तो मुक्तिदाता बोला जाता है लॉर्ड मेटकॉफ को। ओके, तो यहाँ पे बहुत सारे फैक्ट आपको निकल कर आ रहे हैं, ये आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, डॉल्फिन के समूह को क्या कहा जाता है? सभी को आंसर करना है, ठीक है, क्लास में प्रेजेंट है सबको आंसर करना है। इससे क्या होगा कि आप अपने एबिलिटी को पहचान पाओगे कि हम के कहाँ हैं। ठीक है, चलिए जल्दी से बता दीजिए इसका आंसर। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो है आपका पॉड। ठीक है, dolphin, what is the group of dolphins called? जहाँ पे ग्रुप ऑफ डॉल्फिन्स को हम क्या कहते हैं? तो पॉड कहते हैं। Pod is the correct answer. एक बात याद रखिएगा, मनमोहन सिंह के सरकार में ओके डॉल्फिन को क्यों को राष्ट्रीय जलीय पक्षी घोषित किया गया था? राष्ट्रीय जलीय पक्षी, तो किन की सरकार में? तो मनमोहन सिंह जी के सरकार में। ओके, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट वन, जीवन की मूलभूत इकाई क्या है? What is the basic unit of life? ये क्वेश्चन मतलब सेल से रिलेटेड जो क्वेश्चन है ना, ये ना जाने कितने बार बने हैं। ठीक है, तो ये आगे भी बनने की संभावना है, तो जल्दी से इसका आंसर बताइए। अगर हम इकाई लाइफ की इकाई के बारे में बात करते हैं, अगर यूनिट ऑफ लाइफ के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा सेल। ओके, कोशिका। अगर हम सेल के बारे में थोड़ा देख लेते हैं तो सेल के जो स्टडी, स्टडी ऑफ सेल मतलब कोशिका के अध्ययन को स्टडी ऑफ सेल, इसको हम क्या कहा जाता है? साइटोलॉजी। ओके, साइटोलॉजी, हम अगर सेल के अध्ययन को साइटोलॉजी कहते हैं। और कोशिका शब्द का जो सबसे पहला प्रयोग किया गया था वो रॉबर्ट हुक ने किया था। यहाँ पे ये आपको याद रखना है, रॉबर्ट हुक। रॉबर्ट हुक ने किया था इसका सबसे पहला प्रयोग सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में किया था। तो ये आपको ये नाम जरूर याद रखना है, ठीक है, कि पहला जो रॉबर्ट हुक ने इसके बारे में सबसे पहला प्रयोग जो है वो रॉबर्ट हुक ने सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में किया था। अगर हम सेल के बारे में बात कर लेते हैं तो सेल दो प्रकार के होते हैं, प्रोक्रियोटिक और यूक्रियोटिक, ठीक है, ये आपको याद रखना है। एक में जिसमें न्यूक्लियस बिल्कुल प्रथम अवस्था में रहता है और यूक्रियोटिक्स जिसमें न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा न्यूनतम छिद्रयुक्त है? ये आपका ज्योग्राफी से, ज्योग्राफी के सॉइल चैप्टर से है। निम्नलिखित में से कौन सा न्यूनतम छिद्रयुक्त है? Which of the following is the least porous? Eukaryotics, okay, E U होता है, E E U, prokaryotics and eukaryotics. Pro मतलब प्री, प्री मतलब जिसमें न्यूक्लियस बिल्कुल पर, मतलब अपने प्रथम अवस्था में होती है। यूक्रियोटिक्स जिसमें न्यूक्लियस ऑलरेडी प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा चिकनी मिट्टी। यहीं पे मैं मिट्टी से रिलेटेड कुछ, मतलब सॉइल से रिलेटेड आपसे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पे मैं आपके साथ शेयर करूंगी, ठीक है। पहला हो जाएगा आपका जलोढ़ मृदा, मतलब जलोढ़ मिट्टी, ये तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये सबसे ज़्यादा क्या होता है, सबसे ज़्यादा उपजाऊ होता है, ठीक है, मतलब कृषि की दृष्टि से सबसे ज़्यादा ये महत्वपूर्ण होता है। अगर हम कभी-कभी एग्जाम में पूछा था काली मिट्टी किस लिए उपयोगी होता है, काली मृदा, तो ये आपका हो जाएगा कपास की खेती के लिए। अगर हम लेटेराइट के बारे में बात करेंगे, लेटेराइट भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो लेटेराइट जो है ये चाय की खेती के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो आपको बेसिकली जलोढ़ मृदा, आपको काली मिट्टी, लेटेराइट, ये तीन आपको याद रखना है क्योंकि ये तीन में सबसे ज़्यादा मतलब कुछ कुछ बहुत ज़्यादा क्वालिटीज़ होती हैं, तो ये तीन आपको ज़रूर याद रखना है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, चाणक्य का अन्य नाम क्या था? मैं आपको बिफोर वन डे वाले क्लास में, मतलब एक दिन पहले जो मैंने क्लास लिया था अपने फर्स्ट क्लास में, उसमें मैंने आपको बताया था कि चाणक्य के दो नाम मैंने और बताया था, ठीक है। तो आप जल्दी से बताइए, इसका आंसर एक्सपेक्टेड है कि आप बताओ चाणक्य का अन्य नाम क्या था। अगर इसके बारे में अन्य इन्फॉर्मेशन भी आप अगर जानते हो तो आप शेयर कर सकते हो। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर होगा, what was another name of Chanakya, correct answer is Vishnugupta. Okay, Vishnugupta. कौटि चाणक्य का अन्य नाम विष्णुगुप्त भी है और क्या है एक कौटिल्य। कौटिल्य ये किनके प्रधानमंत्री थे? कौटिल्य के बारे में थोड़ा सा जरूर जानिएगा। चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री थे ये, चंद्रगुप्त मौर्य के।
आपको जल्दी से कमेंट में एक आंसर बताना है कि चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में कौन रहते थे, क्योंकि वो जो कैरेक्टर है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है। आपके एग्जाम में वहाँ से बहुत ज़्यादा उनके द्वारा रचित जो एक पुस्तक है उसके बारे में पूछा जाता है एग्जाम में। तो जल्दी से आपको बताना है कि चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में कौन रहते थे। ठीक है, तब तक हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। मैं आपके कमेंट का वेट कर रही हूँ, इसलिए जल्दी से बताइए ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? हाँ जी बिल्कुल, विष्णुगुप्त कौटिल्य जो थे वही अर्थशास्त्र लिखे थे। लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट इसमें कंफ्यूज कर जाते हैं कि अर्थ अर्थशास्त्र है, it means कि ये आपका अर्थव्यवस्था से संबंधित होगा, लेकिन नहीं, जो आपका अर्थव्यवस्था जो उन्होंने लिखा था अर्थशास्त्र, ये राजनीति से संबंधित है। ओके, जो कौटिल्य ने लिखा था it means कि विष्णुगुप्त या फिर चाणक्य ने लिखा था अर्थशास्त्र, ये राजनीति से संबंधित है। बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि ये किससे संबंधित है, तो आपको यहाँ पे बताना है राजनीति से। ओके, वीडियो अच्छा लग रहा है तो please hit the like button, like कीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक हमें मोटिवेट करता है और भी अच्छे अच्छे वीडियोस लाने के लिए। ठीक है, कल से आपका मैथ्स क्लास भी शुरू हो रहा है, आज कल से आपका हिंदी भी शुरू हो चुका है, और ये मेरा तीसरा क्लास है जीके और जीए का। ठीक है, तो इसी तरह कंटिन्यू क्लासेस चलते रहेंगे। तो जल्दी से आप लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स को शेयर कर दीजिए वीडियो के लिंक को। ठीक है, तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर होगा कि who was the founder of Brahmo Samaj, correct answer is Raja Ram Mohan Roy. तो अगर हम बात कर लेते हैं राजा राम मोहन राय के बारे में, तो ये लिखा गया था ब्रह्म समाज की जो स्थापना हुई थी ये 1828 ईस्वी में हुई थी। ओके, तो थोड़ा सा हम और बात कर लेते हैं कि ब्रह्म समाज के अलावे भी और भी सभा, कुछ सभा की स्थापना हुई थी, जैसे कि आत्मीय सभा, ये हुई थी 1815 ईस्वी में। ठीक है, आर्य समाज, आर्य समाज तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे कि अगर ब्रह्म समाज से क्वेश्चन बन रहे हैं तो आर्य समाज से भी क्वेश्चन बनते हैं। तो आर्य समाज की स्थापना किन्होंने की थी? स्वामी दयानंद ने। एक और आ जाता है इंपॉर्टेंट, सत्य शोधक समाज। आपने अगर प्रीवियस ईयर पेपर को देखा है तो आपको पता चल पाएगा कि सत्य शोधक समाज, जो भी मैं इंपॉर्टेंट फैक्ट आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये आपके एग्जाम में पूछे गए हैं और आगे भी पूछे जा सकते हैं। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ज्योतिबा फूले, ज्योतिबा फूले। ठीक है, चलिए बहुत अच्छे। हितेश राज, नेहा जायसवाल, ओपी यादव, मिस्टर आशुतोष, आप सभी का स्वागत है। जल्दी जल्दी जवाब दीजिए, आंसर करते रहिए। निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी पश्चिम घाट से से निकलती है? ये नदियां चैप्टर से हो गई, मैंने अभी मृदा से पूछा था, मिट्टी से, सॉइल से पूछा था, ये आपका हो गया मृदा से। तो जल्दी से इसका आंसर बताइए। Which of the following rivers originate in the Western Ghats?
ये एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, मैं एक्सपेक्ट कर सकती हूँ कि मेरे स्टूडेंट इसका जवाब दें। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो है आपका बी, कृष्णा। ओके, कृष्णा नदी जो है ये पश्चिम घाट से निकलती है, लेकिन पश्चिम घाट में भी जो निकलती है ये महाबलेश्वर के नज़दीक से निकलती है, ये आपको ये ध्यान में रखना है, ठीक है। महाबलेश्वर के समीप पश्चिमी घाट पहाड़ से निकलती है। महाबलेश्वर आपको जरूर याद रखना है क्योंकि यहाँ से प्रश्न बन सकता है। और अगर हम कृष्णा की सहायक नदी के बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं तो यहाँ पे सहायक नदी का नाम है भीमा, तुक-, तुंगभद्रा, मूसी नदी, अमरावती, कोयना, पंचगंगा और एवं घाट प्रभा, ठीक है। तो ये इसकी सहायक नदी है भीमा, तुंगभद्रा, मूसी, अमरावती, कोयना, पंचगंगा एवं घाट प्रभा। तो आपको इनके सहायक नदी के बारे में ज-, याद रखना है, ठीक है, क्योंकि ये तुंगभद्रा, अमरावती, कोयना, घाट प्रभा, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ से बनता है कि घाट प्रभा किसकी सहायक नदी है या फिर तुंगभद्रा किसकी सहायक नदी है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये चीज़ याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कहीं भी कुछ भी कंफ्यूजन हो रहा है आप क्वेश्चन एराइज कर सकते हैं। मेरियाना ट्रेंच जो है वो किस महासागर में स्थित है? In which ocean is the Mariana Trench located? जल्दी से इसका आंसर बताइए। आई थिंक आपको क्लास अच्छा लग रहा होगा, अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक जरूर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ठीक है, अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, अपने फेसबुक ग्रुप में, ठीक है, हमारे वीडियो के लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि आपके और भी फ्रेंड्स जो हैं हमारे साथ कनेक्ट हो सकें। बिल्कुल सही, नेहा जायसवाल, पैसिफिक ओशियन, प्रशांत महासागर। ओके, प्रशांत महासागर में मरियाना ट्रेंच है। और अगर हम इसकी गहराई के बारे में बात कर लेते हैं तो 11,022 मीटर जो है ये इसकी क्या है, डेप्थ है, मतलब गहराई है। ओके, ये आपको थोड़ा सा ये फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है जो आपको ल-, याद रखना है। 11,022 मीटर जो है ये इस ट्रेंच का क्या है, डेप्थ है। ओके, नेक्स्ट वन, मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? सबसे बड़ी हड्डी, सबसे छोटी हड्डी, यहाँ से प्रश्न जो है आपके एग्जाम में आपको दिखाई दे रहे होंगे, ठीक है। हाँ जी बिल्कुल, प्रशांत महासागर की ही मीट-, गहराई है 11,022 मीटर। इसका जवाब जल्दी से 16 का आप आंसर कीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से प्रश्न बनते हैं।
सभी के कमेंट को देखा जा रहा है। नेहा जायसवाल बिल्कुल सही है, स्टेपिस, ठीक है, C is the correct answer, stapes is the correct answer. और ये जो हड्डी होती है ये हमारे कान में होती है, जो हमारा सॉफ्ट वाला जो एरिया है ना कान में, वो इसको हम स्टेपिस कहते हैं। और एक बात याद रखिए, हड्डियों के अध्ययन को स्टडी ऑफ बोन्स, उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं ऑस्टीरियोलॉजी। ओके, ऑस्टीरियोलॉजी हम कहते हैं हड्डी के अध्ययन को। आपको जल्दी से कमेंट में बताना है कि टोटल बोन्स कितने हैं, टोटल बोन्स कितने हैं हमारे शरीर में, टोटल बोन्स कितने हैं। लेकिन हाँ, ये याद रखना है कि जो अभी जो हमारे जो शिशु अवस्था में जो होते हैं उनकी जो हड्डियाँ होती है वो दो हमसे दो ज़्यादा होती हैं, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल आपको बताना है कि सबसे टोटल बोन्स कितने होते हैं, ठीक है। और अगर हम सबसे छोटे के बारे में बात करते हैं कि छोटा स्टेपिस है, तो सबसे बड़ा जो है वो क्या है, फीमर। फीमर हड्डी जो है वो सबसे बड़ी हड्डी है हमारे शरीर की, और ये कहाँ पे होता है, ये था हमारे थाई में होता है, जांघ के वाला जो एरिया है वहाँ पे सबसे लंबी हड्डी होती है जिसका नाम है femur. Very good Simpi Sinha, Neha, बहुत अच्छे। 206 हड्डी होती है और बच्चों का 208 होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीछे की ओर उड़ने वाला एकमात्र पक्षी कौन सा है? पीछे की ओर उड़ने वाला, which is the only bird to fly backwards. ये बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और बहुत ही इंपॉर्टेंट भी है। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो है आपका हमिंग बर्ड। हमिंग बर्ड जो है वो पीछे की ओर उड़ने वाला एकमात्र पक्षी भी है, और एक और चीज़ क्या है कि ये सबसे छोटी पक्षी भी है। ओके, विश्व की सबसे छोटी पक्षी, विश्व की सबसे छोटी पक्षी। अगर विश्व की सबसे छोटी पक्षी के बारे में बात करें तो वो तो आपका हमिंग बर्ड हो गया, और अगर हम सबसे बड़ी के बारे में बात करेंगे तो वो क्या हो जाएगा आपका, वो आपका हो जाएगा शुतुरमुर्ग, ठीक है। शुतुरमुर्ग जो है वो विश्व की सबसे बड़ी जो है वो पक्षी है, सबसे बड़ा, और सबसे छोटा हो गया हमिंग बर्ड। I think यहाँ पे क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑस्ट्रेलिया का सबसे अधिक घनी आबादी वाला शहर कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया का। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा कि which is most densely populated city in of Australia. Okay, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है बी, सिडनी। सिडनी जो है ये सबसे अधिक घनी आबादी वाला शहर है, ठीक है, सबसे डेंस वाला आपका सिटी है। और ऑस्ट्रेलिया के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं कि सिडनी जो है ना ये डार्लिंग नदी के किनारे बसा है। ओके, और अगर हम ऑस्ट्रेलिया की राजधानी के बारे में बात करेंगे, ऑस्ट्रेलिया के राजधानी के बारे में अगर हम बात कर लेते हैं तो वो आपका क्या हो जाएगा? कैनबरा हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय विज्ञान संस्थान कहाँ पर स्थित है? सबको आंसर करना है, सभी स्टूडेंट को आंसर करना है यहाँ पे। तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बेंगलुरु में। Where is the Indian Institute of Science located? In Bengaluru. Bengaluru में है। थोड़ा सा हम और भी इंस्टीट्यूशन के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है, जैसे कि रमन के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। रमन अनुसंधान संस्थान, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये भी आपका कहाँ पे है? तो ये आपका है बेंगलुरु में। दूसरा, अगर ये आपका पहला हो गया। अगर हम दूसरे बारे बा, बात करें तो भारतीय खगोल विज्ञान, भारतीय खगोल विज्ञान ये भी आपका बेंगलुरु में है। तो बेंगलुरु में तीन है, भारतीय विज्ञान संस्थान, रमन अनुसंधान संस्थान एवं भारतीय खगोल विज्ञान। ये साइंस से रिलेटेड जो चीज़ें दिख रही हैं वो ऑलमोस्ट बेंगलोर में है, ठीक है, बेंगलुरु में है। लेकिन कुछ और इम्पोर्टेंट पूछा जाता है, जैसे भारतीय चीनी तकनीकी संस्थान। अगर चीनी तकनीकी संस्थान के बारे में पूछा जाएगा तो वो आपका हो जाएगा कानपुर में। ओके, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, चीनी तकनीकी जो अनुसंधान केंद्र है वो कहाँ है, तो ये आपका हो जाएगा कानपुर में। और अगर दलहन के बारे में पूछा जाएगा कि दलहन अनुसंधान शोध संस्थान कहाँ है, तो ये भी आपका कानपुर में है। ओके, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। नेक्स्ट आपसे पूछा जा सकता है केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान। केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान अगर आपसे पूछा जाएगा कि ये कहाँ है, तो ये कहाँ पर है, चमड़ा अनुसंधान केंद्र है, ये चेन्नई में है। ओके, आई थिंक क्लियर है सब कुछ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ शेयर कर दीजिए एक बार और लाइक ज़रूर कीजिए। निम्नलिखित में से कौन सा खेल ओलंपिक खेल में से हटा दिया गया है? मतलब एक कौन सा खेल है जो ओलंपिक खेल में से हटाया गया है? तो ये बिल्कुल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है वॉलीबॉल। वॉलीबॉल को जो है ओलंपिक खेल से हटा दिया गया है। ओके, सॉरी वॉलीबॉल नहीं, baseball. Okay, C is the correct answer. Baseball को जो है ओलंपिक खेल से हटा दिया गया है। और आधुनिक ओलंपिक की शुरुआत कब हुई थी, ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आधुनिक ओलंपिक की शुरुआत जो हुई थी अठारह सौ छियानवे ईस्वी में हुई थी, ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। और कहाँ पे हुई थी, तो ये हुई थी एथेंस में। तो कब शुरुआत हुई थी आधुनिक ओलंपिक की? अठारह सौ छियानवे में। और कहाँ पर हुई थी? एथेंस में हुई थी। और 2020 में जो ओलंपिक होना था वो कहाँ पे होना था? वो होना था टोक्यो में, जापान की राजधानी टोक्यो में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट वन, कंप्यूटर के संदर्भ में लेन का क्या तात्पर्य है? मतलब यहाँ पे आपको बताना है कि लेन का जो है फुल फॉर्म क्या होगा। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो जल्दी से इसका बताइए फुल फॉर्म क्या होगा। ये मैं एक्सपेक्ट कर सकती हूँ कि आप मेरे स्टूडेंट इसका आंसर करें कि लेन का फुल फॉर्म क्या होगा। ये कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो है आपका local area network. Neha Jaiswal, Hitesh Raj, AJ Sahni, बिल्कुल करेक्ट है, लोकल एरिया नेटवर्क। अगर हम इसी से रिलेटेड डब्ल्यू ए एन के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ से भी प्रश्न बनता है, तो ये हो गया आपका, हो जाएगा वाइड एरिया नेटवर्क। ठीक है, अगर हम बात कर लेते हैं एम ए एन, क्योंकि लैन वैन मैन, तो मैन से क्या हो जाएगा? मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। ठीक है, ये एक दूसरे से को रिलेटेड है, लैन वैन मैन, ये तीन में से कहीं से भी प्रश्न आपको दिखाई दे सकते हैं, इसलिए मैंने तीनों का फुल फॉर्म आपके साथ शेयर कर दिया है। चलिए नेक्स्ट वन, वर्तमान में हमारे द्वारा उपयोग किए जाने वाले रासायनिक प्रतीकों प्रतीकों की उपयोग विधि किसने तैयार की थी? Who design the method of chemical symbols we currently use? जल्दी से इसका आंसर कीजिए। ये आपका 22 नंबर का क्वेश्चन है। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो है आपका ब्राजीलियस। ओके, तो जो हम इसका करेक्ट आंसर है आपका ब्राजीलियस है। अगर हम थोड़ा सा बात करते हैं लुइस पास्टर के बारे में, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो लुइस पास्टर ने रेबीज के टीके की खोज की थी। ठीक है, लुइस पास्टर ने रेबीज के टीके की खोज की थी। एक और चीज़ इन्होंने खोज की थी वो है आपका दूध के पाश्चुराइजेशन के लिए, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये तो इंपॉर्टेंट उतना नहीं है दूध के पेस्चराइजेशन के लिए, लेकिन रेबीज़ के टीके के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। तो लुइस पास्चर आएगा तो आपको लिखना है रेबीज़ के टीके, या फिर रेबीज़ के टीके की खोज किसने की, तो वो आपको करेक्ट आंसर करना है लुइस पास्चर। ओके, और जॉन डाल्टन, जॉन डाल्टन ने भी परमाणु की खोज की थी। परमाणु की खोज जो भी आपके अदर ऑप्शन में जो भी इंपॉर्टेंट होगा ना वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे, ठीक है। 1808 ईस्वी में इन्होंने परमाणु की खोज की थी। किन्होंने की थी? तो जॉन डाल्टन ने की थी। ओके जी बिल्कुल, रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? लुइस पास्चर ने की थी। क्लास अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ आप एक बार लाइक वीडियो को कर दीजिए और जल्दी जल्दी शेयर कर दीजिए, ठीक है। फटाफट आप अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए ताकि आपके दोस्त भी हमारे साथ जुड़ सकें, क्योंकि जो हम एफर्ट कर रहे हैं, मैं चाहूँगी कि मेरा जो एफर्ट है वो ऑलमोस्ट स्टूडेंट को इसका बेनिफिट मिले, ठीक है। तो प्लीज़ आप जल्दी से शेयर कर दीजिए। हितेश राज, आपका स्वागत है हमारे चैनल पे। आप हमारे क्लास का पूरा पूरा बेनिफिट लीजिए, ये बिल्कुल आपके एग्जाम के लिए टारगेटेड होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी का जल चक्र किसके द्वारा संचालित होता है? ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और थोड़ा सा आप बता सकते हो इसका आंसर। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर होगा कि earth water cycle is govern by sun. Sun is the correct answer, सूर्य होगा। अगर हम थोड़ा सा पृथ्वी के बारे में बात कर लेते हैं, देखिए क्योंकि आ, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो ये आपका हो जाएगा कि पृथ्वी जो अपने अक्ष पर झुकी हुई है ना, अक्ष पर जो झुकी है वो साढ़े तेईस डिग्री पर झुकी हुई है। ये आपको ध्यान में यहाँ पे रखना है क्योंकि ये साढ़े तेईस डिग्री पूछ पूछा जा सकता है। और पृथ्वी जो परिक्रमा करती है सूर्य का, उसमें लगा हुआ समय के बारे में आपको बताना है और मुझे बिल्कुल एक्यूरेट जानना है, ठीक है। ऐसा नहीं तीन सौ पैंसठ दिन, ऐसे नहीं, जो घंटे, जो मिनट, जो सेकंड लग रहे हैं वो भी मुझे जानना है। तो जल्दी से आप इसका आंसर कीजिए कि सूर्य जो है, सूर्य की परिक्रमा करने में पृथ्वी को कितना समय लगता है। ओके, अदरवाइज नहीं पता होगा तो मैं ज़रूर बता दूंगी, ठीक है, क्योंकि एक्यूरेट में कभी-कभी आ जाता है एग्जाम में कि तीन सौ पैंसठ दिन, चार घंटे या पाँच घंटे, छः घंटे, ऐसे करके ऑप्शन में रहते हैं आपको, ठीक है। तो आपको इसका करेक्ट आंसर बताना है। ओएनजीसी का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? ओएनजीसी, जल्दी से इसका आंसर बताइए।
देखिए आईएएस लेवल के क्वेश्चन नहीं है ये, आईएएस में कभी भी इतना स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, वहाँ पे कॉन्सेप्चुअल बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ओके, तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटे, आई थिंक छः घंटे नहीं होगा, तीन सौ पैंसठ बिल्कुल सही है जी, बिल्कुल आपने सही जवाब दिया अखिलेश कुमार, बिल्कुल सही जवाब है आपका देहरादून। तो ओएनजीसी का जो हेडक्वार्टर्स है वो हेडक्वार्टर्स ऑफ ओएनजीसी लोकेटेड देहरादून में। ओके, अगर हम थोड़ा सा और इससे हट के थोड़ा बात कर लेते हैं ना, तो भेल के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि ये भी थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। तो भेल का जो हेडक्वार्टर्स है वो आपका न्यू दिल्ली है। थोड़ा सा एक और अन्य बात करते हैं ओ I L, ये इसका क्या है, डुलियाजन। ओके, और अगर हम आईओसी के बारे में बात करते हैं तो ये आपका हो जाएगा न्यू दिल्ली। तो आपको भेल याद रखना है, आईओसी याद रखना है और एक ओएनजीसी याद करना है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, हेडक्वार्टर से क्वेश्चन जो है ये बनता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, थॉमस कप किस खेल से जुड़ा हुआ है? जल्दी से इसका बताइए। सिम्पी सिन्हा, मैंने आपका नाम ले लिया है, आंसर करते रहिए। जो जो स्टूडेंट आंसर करेंगे उनका नाम लिया जा रहा है, तो आप भी आंसर करते रहिए ताकि मैं आपके कमेंट को देखूं और आपका नाम लेते रहूं। ठीक है, तो थॉमस कप जो है ये बैडमिंटन खेल से जुड़ा हुआ है। The, the Thomas Cup is associated with which sport? Then right answer will be badminton. Okay, badminton, अगर हम थोड़ा सा बैडमिंटन से रिलेटेड और भी कप के बारे में अगर हम बात कर लेते हैं, जैसे थॉमस कप तो एक है ही, लेकिन अगर हम एक और कप के बारे में बात करते हैं तो वो आपका हो जाएगा Narang cup. Okay, Narang cup, यहाँ पे ये बिंदी नहीं होगा। नेक्स्ट हो जाएगा अमृत दीवान कप। तो ये दो कप और भी हैं, हो सकता है आपको थॉमस कप ना देकर नारंग कप दे दे या अमृत दीवान कप दे दे, तो ये दोनों कप भी जो है ये बैडमिंटन से ही रिलेटेड है। ओके, नेक्स्ट वन, सूर्य की ऊर्जा किस माध्यम से उत्पन्न होती है? जल्दी से इसका आंसर कीजिए। ये आपका 26 नंबर का क्वेश्चन है। डेली हम 30 के अप्रॉक्स क्वेश्चन, 30 टू 35 क्वेश्चन हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। ठीक है, तो ये इस हिसाब से अगर देखा जाए तो एक वन मंथ में आपका 900 क्वेश्चन कवर हो रहा है, तो 900 बहुत ज़्यादा क्वेश्चन होता है। आप अगर अच्छे से डेली बेस्ड अगर आप पढ़ाई कर रहे हो तो।
तो इसका आंसर हो जाएगा परमाणु संलयन, ओके, न्यूक्लियर फ्यूजन। तो A is the correct answer. Next one, सभी को आंसर करना है, ये 27 नंबर का क्वेश्चन है, सभी को आंसर करना है। निम्नलिखित में से कौन सा शहर वास्तुकला की दृष्टि से नियोजित शहर है? वास्तुकला की दृष्टि से। Which of the following cities is an architecturally planned city? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो है आपका चंडीगढ़। ओके, चंडीगढ़ जो है वो शहर वास्तुकला की दृष्टि से नियोजित शहर है। ओके, नेक्स्ट वन, और काफ़ी सुनियोजित तरीके से इसको, इस शहर को सजाया गया है। सबसे बड़ा स्तनपायी कौन सा है? Which is the largest mammal? यहाँ पे जल्दी से आपको बताना है इसका आंसर, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। 28 नंबर का क्वेश्चन है, सभी को आंसर करना है। अखिलेश, नेहा, संदीप, हितेश, राकेश, सिंपी, संदीप, सरोज, सभी आप सभी रिप्लाई करते रहिए। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर होगा बिल्कुल सही है, 28 का सी, हितेश राज आपका आंसर बिल्कुल सही है, ब्लू व्हेल। ओके, अगर हम मैमल के बारे में बात कर लेते हैं ना, तो स्तनधारी वर्ग में रक्त का जो तापमान होता है वो सबसे अधिक तापमान जो होता है मैमल में वो बकरी में होता है, गॉट में। ओके, गॉट में जो रक्त का जो तापमान होता है वो सबसे अधिक होता है, वो होता है 39 डिग्री सेल्सियस। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन एंड 29 नंबर का क्वेश्चन है आपका, शब्द विश्व इक्विनॉक्स संदर्भित करता है। The word equinox refers to, तो बताना है इक्विनॉक्स मतलब या विश्व मतलब क्या होता है। ये आपका ज्योग्राफी से क्वेश्चन है, जल्दी से बताइए। इक्विनॉक्स का क्या मतलब होता है? इक्विनॉक्स का मतलब क्या होता है कि जहाँ पे दिन और रात जो है वो एक समान अवधि के होते हैं, मतलब जहाँ पे day and night are of equal duration. ठीक है, चलिए इक्विनॉक्स ये टर्मिनोलॉजी आपको याद रखना है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। परिस्थिति तंत्र की संकल्पना को किसने परिभाषित किया था? Who defined the concept of ecosystem? ये इंग्लिश और हिंदी माध्यम दोनों स्टूडेंट के लिए है, तो जो भी इंग्लिश मीडियम से स्टूडेंट है वो भी यहाँ पे कमेंट करके अपना आंसर इंग्लिश में दे सकते हैं। ठीक है, उनके कमेंट को भी देखा जाएगा, क्योंकि ये ये वीडियो जो हमारा है, ये क्लासेस जो है वो इंग्लिश मीडियम और हिंदी माध्यम दोनों से, दोनों के लिए डेडिकेटेड है, इसलिए दोनों स्टूडेंट जो है वो यहाँ पे आंसर कर सकते हैं।
तो यहाँ पे आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो है आपका चार्ल्स डार्विन। ओके, यहाँ पे चार्ल्स एल्टन हो गया है, ये यहाँ पे नहीं होगा, चार्ल्स डार्विन होगा, ठीक है, यहाँ पे डार्विन होगा, इकोसिस्टम चार्ल्स डार्विन। अगर हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं यहाँ पे आइंस्टाइन के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है आइंस्टीन, क्योंकि इन्होंने जो एक थ्योरी दिया था, थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी, सापेक्षिकता का सिद्धांत इन्होंने दिया था, क्योंकि ये एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है, ये पीसीएस एग्जाम में भी पूछा गया है, पुलिस वाले एग्जाम में भी पूछा गया है। तो सापेक्षिकता का सिद्धांत जो है वो आइंस्टाइन ने दिया था, ये आपको ध्यान में यहाँ पे रखना है। ओके, थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी। और अगर गति का नियम किसने दिया था, गति का नियम ये जो है सिद्धांत किसने दिया था, तो ये दिया था न्यूटन ने। ओके, तो पारिस्थितिक तंत्र इकोसिस्टम की संकल्पना चार्ल्स डार्विन ने दिया था और गति का नियम न्यूटन ने बताया। आइंस्टाइन जो है वो सापेक्षिकता का सिद्धांत के बारे में बताया था, मतलब थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी। ओके, तो यहाँ पे आपका जो क्लास है ये समाप्त हो रहा है। कल फिर मिलेंगे हम इसी क्लास के नेक्स्ट सेशन के साथ। तो हमारा जो क्वेश्चन है वो जीके और जीएस से रिलेटेड है, एमसीक्यू बेस्ड है। एमसीक्यू मतलब यहाँ पे एक क्वेश्चन विद चार ऑप्शंस रहेंगे, जिस प्रकार से आपके एग्जाम में आपसे पूछा जाता है, ठीक है। ये क्वेश्चन एक्सपेक्टेड होंगे आपके एग्जाम के लिए, आपके जो एग्जाम होने वाले हैं उसके एग्जाम के लिए एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है, ठीक है। टॉप मोस्ट क्वेश्चन है 2020 और 21 के लिए। इसकी जो हमारी जो क्लास की टाइमिंग है वो आपका थ्री पी एम में आपका जीए और जीके की क्लास चलेंगे, फोर पी एम में आपका हिंदी की क्लासेस शुरू होने वाली है और कल से आपका मैथ्स का भी क्लासेस शुरू होगा, ठीक है। उसकी टाइमिंग अभी मेंशन नहीं है, आपको बता दिया जाएगा। दो बजे से आपकी क्लास होंगी, ठीक है। अभी अभी मुझे अपडेट मिला है कि मैथ्स की क्लासेस जो है वो आपको दो बजे मिलेगा, ठीक है, टू पी एम में। तो वीडियो अगर अच्छा लग रहा है फ्रेंड्स तो आप प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपका जो लाइक है वो हमें मोटिवेट करता है और भी अच्छे अच्छे वीडियोस लाने के लिए। ओके, और ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कीजिए। और चैनल पे नए हैं, अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको रेड कलर का बटन सब्सक्राइब का दिख रहा होगा, आप उसे प्रेस करें। घंटी का भी आइकन होगा, बगल में एक घंटी का निशान होगा, आप उसे भी प्रेस करिए ताकि जितने भी वीडियोस हमारे आए वो आपको इसके नोटिफिकेशन मिल सके, ठीक है। बाकी नोटिफिकेशन नहीं भी मिलता है तो भी आप टाइम याद रखिए, तीन चार बजे आपको हमारे चैनल पे विजिट कर लेना है, ठीक है। तो चलिए हम अपने नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं फ्रेंड्स, तब तक के लिए वंदे मातरम।